कैसे हो दोस्तों, आप हमारे पीछे जो प्राचीन इमारत देख रहे हैं यह करीब साढ़े चार सौ वर्ष पुरानी है। यह मोहम्मद शाह सैयद का मकबरा है। यहाँ पर आप देखेंगे तो इसे अष्टभुजाकार आकार और ऊपर एक बड़ा सा गुंबद बनाया गया है। इसके चारों तरफ छोटे गुंबद बनाए गए हैं। आप हमारे साथ चलिए, हम आपको पूरा मकबरा घुमाते हैं। दोस्तों, जैसे ही हम सीढ़ियों से ऊपर आएंगे तो एक बड़ा सा गेट हमें देखने को मिलता है। सामने ही आप देखेंगे तो मकबरे का एंट्री गेट है। ऊपर यहाँ पर कुछ डिज़ाइनें बनाई गई हैं। ये लाल बलुआ पत्थर यहाँ पर इस्तेमाल किया गया। थोड़ी बहुत आपको यहाँ नक्काशी देखने को मिलेगी। यहाँ पर आप देखेंगे तो सफ़ेद पत्थर का इस्तेमाल किया गया है। जैसे ही हम मकबरे के अंदर आते हैं तो हमें यहाँ पर कई सारी कब्रें देखने को मिलती हैं। यहाँ पर तकरीबन दस कब्रें बनाई गई हैं। यहाँ छोटी कब्रों के साथ साथ बड़ी कब्रें भी बनाई गई हैं। इसका मतलब यह है कि यहाँ पर बच्चों को भी दफनाया गया था, सैयद वंश के जो शासक थे उनके परिवार के लोगों को भी। गाइस, हम यहाँ पर तीन से चार घंटा पहले आए थे, तब से लेकर अभी तक यह कुत्ता यहाँ सो रहा है। ऐसे लग रहा है इसकी कब्र है ये। गाइस, आप यहाँ पर देखेंगे तो कब्रों के ऊपर जो इसकी स्ट्रक्चर है काफ़ी बुरी हालत में है। यहाँ पर टूटा फूटा आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पर चूना पत्थर इस पर इस्तेमाल किया गया था इस पर फिनिशिंग के लिए, हालांकि अभी वो ख़राब हो चुका है। ये बीच वाली कब्र आप जो देख रहे हैं यही मोहम्मद शाह की कब्र है जो बीचों बीच बनाई गई थी इस मकबरे के अंदर। आप अंदर की कुछ इस तरीके से डिज़ाइनें देख सकते हैं जो इस गुंबद में और इस पूरे मकबरे में बनाई गई हैं। यहाँ पर आप देखेंगे हर गेट के ऊपर खिड़कियाँ बनाई गई हैं, उसमें थोड़ी नक्काशियाँ और उसके ऊपर आप जो देख रहे हैं वो झरोखे बनाए गए हैं। पूरी गुंबद के अंदर चारों तरफ ये जो बिल्डिंग बनाई गई है, अंदर की तरफ से आपको अष्टभुजाकार आकार में देखने को मिलेगी। दोस्तों, आप एक गुंबद में जो डिज़ाइन देख रहे हैं इसे भित्ति चित्रकारी बोला जाता है। इसे हाथों से बनाया जाता है। यह करीब एक हज़ार वर्ष पुरानी यह भारत की चित्रकारी है। इसे ईरान से लाया गया था जब वहाँ के लोग यहाँ पर आए थे। यह डिज़ाइन आपको जो मुग़ल काल की इमारतें हैं उसमें बखूबी देखने को मिलेंगी। बाद में मुग़ल काल की जो इमारतों में यह डिज़ाइन अपने चरम पर थी, आपको हर इमारत में देखने को मिलेगी यह। यहाँ पर आप देखेंगे अंदर से हमें कुछ इस तरीके से यह पूरा मकबरा देखने को मिलता है। यहाँ पर अंदर कुछ इसकी हालत ठीक नहीं है, लेकिन बाहर से इसकी जो रिपेयर है और इसकी जो देखभाल है काफ़ी अच्छी तरीके से की जाती है। हालांकि जो यहाँ की कब्रें हैं उनका भी ध्यान रखना चाहिए, जो भारतीय पुरातात्विक सर्वेक्षण है, और इन्हें भी मरम्मत की ज़रूरत है, नहीं तो वे धीरे धीरे समाप्त हो जाएंगी। बहुत सारी कब्रें यहाँ पर टूट चुकी हैं, दूसरी साइड में है, हम अभी आपको उसे भी दिखाएंगे।
तो आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से हमें यहाँ पर नज़र आता है पूरा का पूरा यह मकबरा। दोस्तों आप मकबरे के बाहर देखेंगे तो यहाँ पर बड़े-बड़े आर्च के साथ में यहाँ बरामदा बनाया गया है। स्पेशली इसे आराम करने के लिए बनाया जाता था ऐसी इमारतों में। आप यहाँ पर देखेंगे तो इस मकबरे के अंदर जाने के लिए छः गेट बनाए गए हैं। सब में आपको एक जैसी एक ही पैटर्न की डिज़ाइन देखने को मिलेंगी। यहाँ पर जो पिलर बनाए गए हैं सबका एक ही डिज़ाइन बनाया गया है। इसमें भी आप देखेंगे सामने के तरफ से लाल बलुआ पत्थर का इस्तेमाल करके कुछ डिज़ाइनें उकेरी गई हैं। यहाँ पर आप गुंबद में जो ऊपर का स्ट्रक्चर है वहाँ जाने के लिए आपको यहाँ सीढ़ियाँ बनाई गई हैं और हालांकि यह बंद कर दी गई हैं, यहाँ पर अब कोई नहीं जा सकता है, तो आप सिर्फ नीचे से ही पूरा यह इमारत देख सकते हैं। दोस्तों यह मकबरा बाहर से हमें कुछ इस तरीके से नज़र आता है। ऊपर का आप हिस्सा देखेंगे तो काफ़ी काला हो चुका है समय के साथ और कुछ डिज़ाइनें वहाँ पर टूटी फूटी आपको देखने को मिलेंगी, हालांकि पहले यह ऐसा नहीं था। दोस्तों यह प्रीव्यू हम आपको अगली वीडियो का दिखा रहे हैं। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि जब भी हम यह वीडियो यूट्यूब पर अपलोड करें तो आपको उसका नोटिफिकेशन ज़रूर मिले। यह वीडियो काफ़ी अच्छी होने वाली है, आप इसे ज़रूर देखना, बहुत मज़ा आएगा। इस वीडियो में हम बड़ी मस्जिद के साथ साथ बड़ा गुंबद को भी कवर किए हैं और इसमें कुछ बेहतरीन तरीके से नक्काशियाँ की गई हैं मस्जिद में, उसे भी हम आपको दिखाएंगे।